बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम dear students, welcome to AZ International Publishing House. Today we are going to discuss Mathematics grade 3, unit number 3, and unit number 3 is about fractions. Today our topic is equivalent fractions. Equivalent fraction का मतलब क्या है, पहले मैं आपको इसकी डेफिनेशन से बात क्लियर करने की कोशिश करता हूँ, फिर हम ये पिज्ज़ा की एग्जांपल पर आएंगे। Equivalent fractions are different fractions but showing the same number. भाई ऐसी फ्रैक्शंस जो होती तो डिफरेंट हैं, देखने में डिफरेंट लग रही होती हैं, लेकिन वो एक ही चीज को शो कर रही होती हैं। अब आप पिज्जा की एग्जांपल पर आए। भाई अगर आप इस पिज्जा की बात करो तो ये क्या है, सारे का सारा यहाँ से लेकर यहाँ तक ये हाफ पिज्जा है ना, तो इसको वन बाय टू कह दिया। अब इसी हाफ को जब मैंने मजीद दो हिस्सों में तकसीम कर दिया तो ये टू बाय फोर बन गया, और इसी को अगर हमने फोर पार्ट्स में इक्वली डिवाइड कर दिया तो ये फोर बाय एट बन गया। अगर आप इस पिक्चर को देखो तो ये पिज्जा तो उतना ही रहा, तीनों केस में अगर आप देखो पिज्जा वही रहा, लेकिन फ्रैक्शंस बदल गई। भाई ये वन बाय टू था, ये टू बाय फोर बन गया, ये फोर बाय एट बन गया, लेकिन इन सब का मतलब पीछे एक है। बात क्लियर हुई? तो ये पिज्जा बना के समझाने का मकसद ये था कि आपको चीज़ वाजे हो जाए कि इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस का मतलब क्या होता है, कि डिफरेंट फ्रैक्शंस होंगी लेकिन सेम नंबर को शो कर रही होंगी। अब ये बनती कैसे हैं, इनके पीछे कॉन्सेप्ट क्या है, करना क्या है, कोई भी फ्रैक्शन गिवन है आपने उसे किसी सेम नंबर से मल्टीप्लाई कर देना। जैसा कि इधर टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, भाई टू से मल्टीप्लाई किया तो ये टू बाय फोर बन गया। नेक्स्ट वाली को आपने फिर से टू से मल्टीप्लाई किया तो ये बन गया फोर बाय एट, फिर टू से मल्टीप्लाई किया फिर बन गया एट बाय सिक्सटीन। यानी न्यूमिरेटर को भी डिनोमिनेटर को भी, न्यूमिरेटर को भी डिनोमिनेटर को भी सेम नंबर से मल्टीप्लाई करो तो वो आपके पास क्या बन जाती है, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बन जाती है। लेकिन वो नंबर जीरो नहीं होना चाहिए, बस ये याद रखना। इसी तरीके से एक और मेथड भी होता है कि आप दी गई फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर और न्यूमिरेटर को किसी एक नंबर से डिवाइड भी कर सकते हैं। तो डिवाइड करने के बाद जो बनेगी वो भी इक्विवेलेंट फ्रैक्शन होगी। देख रहे हैं टू से डिवाइड करते जा रहे हैं, इसका मतलब है ये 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 और ये चारों आपस में क्या है, इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस हैं। ठीक होगी मेरी बात। लेकिन इसको आप आगे जाके एक और नया नाम देंगे, इसको कहते हैं लोएस्ट फॉर्म बनाना, किसी फ्रैक्शन की लोएस्ट फॉर्म बनाना। लेकिन अभी ये आपका टॉपिक नहीं है, आप सिंपल इसको समझने की कोशिश करें कि इक्विवेलेंट फ्रैक्शन क्या है। ये आपके लिए कॉन्सेप्ट, ये छोटी छोटी बातें जो लिखी होती हैं इनकी बड़ी इंपॉर्टेंस होती है, इनको लाजमी पढ़ा करें।
अब इसी से रिलेटेड हम प्रैक्टिस सेक्शन पर आ गए, इसका क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व करते हैं। Write three equivalent fractions for the following fraction. अब ये पहले वाला क्वेश्चन आपको करके दिखाया गया है कि आपने तीन तीन इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बनानी है। बड़ा आसान तरीका है बनाने का, आप कोई एक नंबर चूज कर लो, उसके साथ न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करो तो वो एक फ्रैक्शन बन जाएगी। उसको दूसरे नंबर से मल्टीप्लाई करोगे तो दूसरी बन जाएगी, तीसरे से करोगे तीसरी। देखो पहले आपने टू से मल्टीप्लाई किया, ठीक है, तो ये टू बाई सिक्स बन गई। फिर आपने थ्री से मल्टीप्लाई किया तो ये थ्री बाई नाइन बन गई। लेकिन इसका मतलब भी वन बाई थ्री है, इसका मतलब भी वन बाई थ्री है। बात समझ आ रही है? तो इसको दो तरीकों से किया जा सकता था। भाई वन बाई थ्री है ना, जैसे इससे पहले आपने टू से मल्टीप्लाई किया बन गया सिक्स, इसको फिर टू से मल्टीप्लाई कर दो बन जाएगा फोर और ये ट्वेल्व, ठीक है। इसी तरीके से फिर से दो से मल्टीप्लाई कर दो तो ये बन जाएगा। क्लियर है मेरी बात? एक तरीकाकार तो ये है कि मैंने एक ही नंबर से यानी टू से ही तीनों दफा मल्टीप्लाई किया, लेकिन ये जो आपको ये तरीकाकार बताया गया ये सेकंड मेथड है कि आपने पहले टू से मल्टीप्लाई किया, फिर आपने उसी को थ्री से मल्टीप्लाई किया, फिर आपने उसी को फोर से मल्टीप्लाई किया है। तो ये दोनों सूरतें जो आपको आसान लगे आप वो कर सकते हैं। मेरी बात समझ आई है कि अगर आपको ये मेथड आसान लगता है कि किसी एक नंबर से जो जो आंसर आता जाए उनको मल्टीप्लाई करते जाएं, ये कर लें, या फिर आपने टू से मल्टीप्लाई करके एक बना ली, थ्री से मल्टीप्लाई करके एक बना ली, फोर से मल्टीप्लाई करके अगली बना ली, दोनों मेथड आसान है। अब आपको जो इजी लगता है वो आप कर सकते हैं। अब ये वाला पार्ट बी अगर आप देखें तो ऊपर थ्री है नीचे फाइव है, तो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बनाने का मतलब क्या है, पहले मैं क्या करूंगा इसे टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं ऊपर वाली टर्म को भी नीचे वाली टर्म को, ये हो जाएगा सिक्स, ये हो जाएगा टेन। अब इसको थ्री से मल्टीप्लाई करो, ये हो जाएगा नाइन, ये हो जाएगा फिफ्टीन। इसी को फोर से मल्टीप्लाई करो, ये हो जाएगा ट्वेल्व, ये हो जाएगा ट्वेंटी। बात समझ आ रही है? तो ये सारी की सारी क्या है, इसके इक्विवेलेंट है। एक तरीकाकार वही है जो ये तरीका बताया मैंने, उसी तरीके से ये करवा दिया। अब एक तरीकाकार वो है जो आपने एग्जाम्पल में सीखा है और मैंने इधर भी आपको सिखाया। अब मैं उस तरीके से करके दिखाता हूँ आपको। आपने करना एक ही तरीका है बच्चों, लेकिन जो आपको आसान लगे वो करना है। लो जी, पहले मैंने इसे टू से मल्टीप्लाई किया, इसे टू से मल्टीप्लाई किया, हो गया ये गया फोर, ये हो गया एट। फिर जो आंसर आया इसे टू से मल्टीप्लाई कर दिया, ये बन गया एट, इसे टू से मल्टीप्लाई कर दिया, ये बन गया सिक्सटीन। उसके बाद फिर जो आंसर आया उसे टू से मल्टीप्लाई किया, ये बन गया सिक्सटीन, इसे मल्टीप्लाई किया तो ये बन गया थर्टी टू। तो ये क्या है, इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस बन रही हैं। मैंने आपको दोनों सूरतों, दोनों तरीकाकार करके बता दिए, दोनों डिफरेंट हैं लेकिन आंसर आपके पास इक्विवेलेंट ही आएंगे। ठीक है, ये वाला, ये वाला, ये वाला, इनका मतलब टू बाय फोर ही है। ठीक है, जब आप lowest form of the fraction पढ़ेंगे तो आपको इस बात की, इस कॉन्सेप्ट का मुकम्मल समझ आएगी कि भाई इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस बेसिकली होती वही फ्रैक्शंस है।
अब ये वाला आप खुद कर सकते हैं, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट आप लोगों ने इनकी प्रैक्टिस करनी है। लास्ट वाला अगर आप देख लें भी एट बाई ट्वेल्व लिखा हुआ है। अब एट बाई ट्वेल्व को बनाने का तरीकाकार क्या है, आप क्या करेंगे, इसे टू से मल्टीप्लाई ऊपर भी टू से नीचे भी, ठीक है, ये बन जाएगा इस तरीके से। इसी तरीके से अगर आप इसे फिर से जो आंसर आता है उसको मल्टीप्लाई करके इधर लिख दें, जो आंसर आता है उसको टू से मल्टीप्लाई करके लिख दें, तो ये आपके आंसर्स आते जाएंगे इसी तरीके से। नेक्स्ट आप देखें तो ये फिगर्स की मदद से इक्विवेलेंट फ्रैक्शन का बताया जाना, फिगर्स की मदद से। एक तो तरीकाकार है कि आप इनको पहले फ्रैक्शंस की शक्ल में लिख लें और फिर आप इसको सिलेक्ट करें। तो दूसरा तरीकाकार ये है कि ग्राफिकली भी आपको पता लगना चाहिए कि ये देखो क्या है, हाफ सेलेक्ट हुआ है, तो इसमें से देखो तो ये पोर्शन में हाफ तो नहीं सिलेक्ट हुआ ना, इस पोर्शन में देखो तो हाफ सेलेक्ट हुआ है, हाफ ही है ना, आधा हिस्सा सेलेक्ट है, तो इसका मतलब है ये शो कर रहा है इक्विवेलेंट फ्रैक्शन को। इसमें अगर आप देखो तो टू बाई एट है, भाई आठ टुकड़े किए गए थे सर्कल के, उनमें से दो सेलेक्ट किए, तो ये बना टू बाई एट। इसकी अगर मैं बात करूं तो ये वन बाई टू है, इसकी बात करूं तो वन बाई फोर है, लेकिन अगर मैं पिक्चर को देखूं तो ये इतना हिस्सा है ना, क्वार्टर जो है सर इसका शेड किया गया, तो इधर भी देखो तो उतना ही हिस्सा शेड किया गया, इसका मतलब है ये वाला और ये वाला इक्विवेलेंट है, लिहाजा इसको टिक कर लेंगे। मेरी बात समझ आ रही है आपको? चलें एक और एग्जांपल देख लेते हैं। इसमें अगर आप देखो तो टू सिलेक्टेड पार्ट है ना, तो टू बाय फोर है बेसिकली। अगर इनमें से देखो तो ये अब इधर चार टोटल पार्ट थे, इधर आठ आठ हैं, लेकिन कौन सा आपके कारामद होगा ये देखो जरा जी, वन टू थ्री फोर, इसको लिख लो, ये हो जाएगा four by eight. Four by eight इसका मतलब है ये कैसे बना है, इसको टू से मल्टीप्लाई ऊपर भी किया नीचे भी, तो ये इक्विवेलेंट बन गया, इसका मतलब है ये इक्विवेलेंट पार्ट है। ग्राफिकली इसको पिक्चर की मदद से देखें तो ये देखो दो हिस्से हैं, ये चार हिस्से, क्योंकि आधे आधे हो गए हैं ना, तो इसका मतलब है इनके दो हिस्से एक को शो करेंगे। ये पिक्चर की मदद से मैं समझा रहा हूँ आपको, ये तो है ही तीन थे तो ये तो पॉसिबल ही नहीं था। अब ये लास्ट वाला डी का पार्ट आपने बताना है कि इसकी फर्स्ट फिगर है या सेकंड फिगर है, ये मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, ये आपने मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताना है कि फर्स्ट फिगर है या सेकंड फिगर इसका एग्जैक्ट आंसर है। प्यारे बच्चों आज के लिए इतना ही, फिर मुलाकात होती है, अल्लाह हाफिज़।